Welcome back friends, this is current affairs funda. आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पजल्स नंबर थर्टीन। ये पजल कंप्लीटली बेस्ड ऑन है नॉर्थ और साउथ एंड पोल के ऊपर, जिसमें बारह पर्सन्स टोटल बैठने होते हैं। तो पहली रो में छह लोग बैठेंगे, दूसरी रो में छह लोग बैठेंगे। ये क्वेश्चन में आपको मेंशन किया होगा। तो इस तरह के क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में आते हैं और दोनों आपस में एक दूसरे को अपोज करते हैं, मतलब कि एक दूसरे के अपोजिट बैठते हैं ये लोग, ठीक है। तो कुछ लोगों को प्रॉब्लम ये आती है कि वो नॉर्थ साइड में कैसे बैठाना है या फिर साउथ में कैसे किसको बैठाना है। तो ये थोड़ा सा फंडा क्लियर मैं इस वीडियो में आपको कर दूंगा। तो जो लोग पहली बार ये वीडियो देख रहे हैं उनसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि अभी तक जो पजल की हमने बारह वीडियो अपलोड की हैं वो आप जाकर देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में आपको ये वीडियोस मिल जाएंगी और प्लेलिस्ट जो है इस वीडियो के बिल्कुल एंड में प्लेलिस्ट भी हम दिखाते हैं, तो आप वहां से हमारी वीडियोस देख सकते हैं। साथ में अगर पहली बार आप इस चैनल पर आए हैं तो आप इस बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों अगर मोबाइल में आप साइट विजिट कर रहे हैं तो आप बेल आइकन पर क्लिक करके सारे अपडेट्स पा सकते हैं। तो इस वीडियो को आप लाइक करें, चैनल पर कमेंट कर सकते हैं अपने डाउट्स और साथ में शेयर करें वीडियो को। पहले क्वेश्चन को एक बार ध्यानपूर्वक मैं पढ़ के आपको बताऊंगा कि क्वेश्चन क्या कह रहा है, उसके बाद इस क्वेश्चन के जो भी प्रोस एंड कॉन्स हैं उनको यहाँ पर मैं एग्जीक्यूट करूंगा। सबसे पहले कहा गया है twelve people are sitting in two parallel rows containing six people each in such a way. इसमें कहा गया है कि बारह लोग जो हैं ये दो पैरेलल लाइन में बैठेंगे जिसमें सिक्स पीपल इन ईच, मतलब कि एक रो में एक लाइन में छह लोग बैठेंगे और वो इस तरह से बैठेंगे that there is an equal distance between adjacent person. इसका मतलब यही हो जाता है कि जो भी दो पर दो लाइन में लोग बैठ रहे हैं वो इक्वल डिस्टेंस पर बैठेंगे। इक्वल डिस्टेंस का कहने का मतलब ये है कि अगर आपकी दो लाइन है तो एक पर्सन यहाँ पर बैठा है, दूसरा यहाँ पर बैठा है, तीसरा यहाँ पर बैठ गया, तो दूसरी लाइन में जो लोग बैठा लोगे पहला यहाँ पर बैठेगा, इसी के इक्वल डिस्टेंस में यहाँ पर, फिर यहाँ पर, तो इसका मतलब एक दूसरे को वो अपोज करते हुए बनाए जाएंगे। अब आगे की कार्रवाई इसमें समझते हैं क्या कहा गया है इसमें। इसमें कहा गया है कि पहली रो में क्या है, P Q R S T and B है और वो फेस करते हैं साउथ की ओर, ठीक है। अब अगर मैं यूनिवर्सल डायग्राम की बात करूं तो आपको ये चीज़ बहुत अच्छे से याद होगी कि अगर डायरेक्शन की बात की जाए तो ऊपर के लिए क्या होता है, नॉर्थ साइड होती है और नीचे के लिए साउथ पोल होता है। तो जो पहली रो में लोग बैठेंगे उनका फेस साउथ की ओर होगा। तो हम ऐसा करते हैं कि दो लाइनें ड्रॉ करते हैं और इनको हम ड्रॉ भी कर लेते हैं। अब सबसे पहले क्या किया आपने, दो लाइनें हमने ड्रॉ कर ली। अब जो पहली रो है इसमें आपके लोग बैठेंगे P Q R S T B, इसमें कहा गया P Q R S T और बी, ये छह लोग जो है पहली रो में बैठ जाएंगे। उसके बाद और इनका फेस किधर होगा, साउथ की ओर होगा। तो देखो जब आप इन पर्सन को यहां पर बैठा लोगे तो इनका फेस साउथ की ओर करने के लिए क्या करना होगा, ये एरो इस डायरेक्शन में होगा, तभी तो इनका फेस साउथ की ओर होगा, क्योंकि साउथ किधर कहता है, साउथ कहता है हमारा इस साइड में। अब अगर जो लोग नॉर्थ की ओर बैठेंगे तो मतलब इनका फेस हमें ऊपर करना होगा, यहाँ पर जिस पर्सन को हम बैठा लेंगे। अब आपको ये कंसेप्ट समझ में आ गया होगा कि किसको हमें साउथ में बैठाना है और किसको हमें नॉर्थ में बैठाना है, क्वेश्चन हमारा क्या कहने वाला है, ठीक है।
तो पहली रो में P Q R S T B बैठ गए, ये साउथ की ओर। दूसरी रो में क्या है, ए बी सी, उसके बाद लिखा हुआ है डी ई एफ। तो ये आपके डी ई एफ जो ये लोग हैं ये दूसरी रो में बैठेंगे, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, आगे क्वेश्चन पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पर क्या कहा गया है कि therefore in the giving seating arrangement each member seated in a row faces another member of other row, मतलब वो एक दूसरे को फेस भी कर रहे हैं, ये बात यहाँ पर क्लियर भी कर दी गई है। अब सबसे पहली लाइन में कहा गया है S sits third to the right of Q। तो मैंने आपको बताया था कि यहाँ पर आपका P Q R S T B बैठेगा और नीचे A B C D E बैठेंगे, ठीक है। तो इसमें एक बात कही गई है कि S जो है वो थर्ड राइट में बैठेगा किसके, Q के। तो मैंने एज्यूम कर लिया कि Q को मैं यहाँ पर बैठालता हूँ। तो सपोज करिए Q आपका यहाँ पर बैठ गया। अब Q का फेस साउथ की ओर है, जब Q का फेस साउथ डायरेक्शन में है तो Q के राइट साइड की अगर बात की जाए तो इस तरफ आपको मूव करना होगा इस डायरेक्शन में। तो Q के राइट में थर्ड पोजीशन पर कौन बैठेगा, S बैठेगा। तो देखो फर्स्ट, ठीक है, सेकेंड, और यहां पर मैंने थर्ड बैठा दिया, यहां पर मैंने S को बैठा दिया। अब इसमें आगे क्या कहा गया है क्वेश्चन में ध्यान से पढ़ना। आप चार लोग यहां बैठ गए तो इसका मतलब ऊपर के लिए भी आप चार लोगों को यहां पर बैठा सकते हैं, ठीक है। अब इसके बाद की बात क्या कही गई इसमें कि लिखा है आइदर एस और Q sits at an extreme end, मतलब कि या तो Q या तो S extreme and पर बैठेंगे। तो अगर मैंने यहां पर S को एक्सट्रीम एंड पर मान लिया तो Q आपका एक्सट्रीम एंड पर यहां नहीं बैठ पाएगा। सेम क्वेश्चन में या तो S या तो Q, मतलब कि इन दोनों में से कोई एक आपका एंड पर बैठेगा। तो सबसे पहले हम यहां पर मान लेते हैं कि S जो है वो हमारा इस एंड पर बैठा हुआ है। तो जब S बैठा हुआ है तो दो पर्सन आपके यहाँ पर और बन जाएंगे, क्योंकि Q फिर आपका एंड पर नहीं होगा। अब एक यहाँ पर पॉसिबिलिटी और हो जाएगी, एक, अगर एक बार हमने Q को बैठा दिया इस तरीके से एंड पर, तब आपका S कैसे बैठेगा। तो एक और लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। अब इस लाइन में हम क्या करेंगे, इसमें हम Q को एंड पॉइंट पर बैठा देंगे। तो हमने क्या करा, यहाँ पर इस वाले पॉइंट पर हमने Q को बैठा दिया। अब Q के थर्ड, यहाँ पर क्या लिखा था, Q के थर्ड राइट में S बैठता है। तो देखो एक ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड राइट में यहाँ पर मैंने S को बैठा दिया। अब जब यहाँ पर S बैठ जाएगा और Q को मैंने एक एंड पर बैठा दिया है, तो यहाँ पर दो पर्सन आप S के बराबर में और बना दो, जिससे आपका छह छह लोगों का ये पेयर कंप्लीट हो जाए, ठीक है। अब ये देखो छह लोग फेस टू फेस बैठ गए। अब मुझे क्या करना है, इन्हीं दो पॉसिबिलिटीज को लेकर चलना है। कोई एक पॉसिबिलिटी आपकी हंड्रेड परसेंट यहाँ पर इस क्वेश्चन में रॉन्ग होगी, ठीक है, क्योंकि दो पॉसिबिलिटी से क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन एंड पर एक ही एंड में एक ही सोल्यूशन आपका बचेगा। अब आगे पढ़ते हैं इसमें क्या लिखा है। आगे कहा गया है कि the one who faces Q Sits second to the right of E. जो भी Q को फेस करेगा, the one who faces Q, जो भी Q को फेस करेगा वो कहां बैठेगा, sit second to the right of E। तो Q को फेस कौन कर रहा है, यहां पर कोई एक पर्सन कर रहा है, और ये कहां बैठेगा, E के सेकंड राइट में। तो अगर सारे लोग नॉर्थ की ओर फेस करके बैठे हुए हैं तो E कहीं यहां पर होगा और E का सेकंड राइट क्या हो जाएगा, फर्स्ट और सेकंड राइट, यहां पर कोई एक पर्सन बैठेगा जो आपका Q को फेस कर रहा होगा। अगर इस क्वेश्चन की बात की जाए इस कंडीशन में, तो इस कंडीशन में भी सेम यही अप्लाई होगा, E यहां पर बैठ जाएगा और इसके E के सेकंड राइट में कोई पर्सन यहां पर बैठेगा जो कि आपका Q को फेस कर रहा होगा। ठीक है, ये चीज यहां से क्लियर हो जाती है। अब आगे की बात पढ़ते हैं, इसमें क्या लिखा हुआ है। अब इसमें कहा गया, आगे कहा गया है कि two people sits between B and F, दो लोग जो है वो B और F के बीच में बैठेंगे। ठीक है, अब क्वेश्चन हमारा कहता है कि B और F के बीच में आपके दो लोगों को आपको यहाँ पर बैठालना है। ठीक है, तो अब आपको इन दो लोगों को यहाँ पर अरेंज करके देखना होगा कि B और F के बीच में दो लोग कैसे बैठ सकते हैं। ठीक है, और उसके आगे भी एक बात और लिखा है कि two people sits between B and F, फिर लिखा है neither B nor F sits at extreme end of the line, मतलब कि इस लाइन के एक्सट्रीम एंड पर B और F जो है वो दोनों नहीं बैठेंगे, मतलब कि B और F जो है वो बीच में कहीं बैठेंगे। तो इसके आसपास में एक कोई पर्सन यहाँ पर होगा, कोई एक पर्सन यहाँ पर होगा। यही बारी बारी से हम चेक करेंगे क्या आपका यहाँ पर B बैठ सकता है। अगर मैंने यहाँ पर B बैठा दिया तो एक्सट्रीम एंड पर आ जाएगा, तो इसका मतलब हम कह सकते हैं कि B हमारा यहाँ पर भी नहीं बैठेगा। और एक आपका आइडिया क्या है कि B आपका यहाँ पर बैठ जाए, तो अगर B यहाँ पर बैठ जाएगा तो इसके दो प्लेसेस के बाद में, एक और दो प्लेसेस के बाद में E बैठा है तो यहाँ पर F नहीं बैठ सकता। तो अल्टीमेटली हम यहाँ पर क्या कह सकते हैं कि ये वाली जो कंडीशन है कि B और F के बीच में दो लोग बैठेंगे और प्लस B और F extreme and पर आपके बैठने नहीं चाहिए, तो इसका मतलब ये वाली कंडीशन जो है ये आपकी सेटिस्फाइड यहाँ पर नहीं हो रही, ये गलत हो गई। तो जब ये कंडीशन हमारी गलत हो गई तो हम इसको छोड़ देंगे। अब सेकेंड वाली कंडीशन पर आप आ जाओ। ठीक है, सेकेंड वाली कंडीशन में क्या कहा गया है, अब हम यहाँ पर सारी बातें करेंगे। इसका मतलब कि जितनी बातें भी यहाँ पर की थी वो सारी गलत थी और सेकेंड कंडीशन ही हमारी यहाँ पर सेटिस्फाइड होगी। अब इसमें कहा गया है कि B और F के बीच में दो लोग बैठेंगे, तो देखो एक्सट्रीम एंड पर नहीं बैठना चाहिए, तो B को अगर मैंने यहाँ पर बैठा दिया, सपोज कर लो कि सबसे पहली बार अगर मैंने B को एक बार यहाँ पर B को बैठा दिया और एक बार F को यहाँ पर बैठा दिया। एक तरीका ये भी हो सकता है कि एक बार F यहाँ पर आ जाए और एक बार B यहाँ पर आ जाए, ये तरीका आपका हो सकता है। लेकिन अभी ये क्या है कि पॉसिबिलिटी है, तो मैंने अभी इसके लिए दूसरी पॉसिबिलिटी ड्रॉ नहीं करनी, यहीं पर हम देखेंगे चेक करके। ठीक है, तो अब आगे हम बढ़ते हैं। अब जैसे ही आप आगे बढ़ोगे इसमें क्या लिखा हुआ है, the immediate neighbour of B, B का जो पड़ोसी है इमीडिएट नेबर, वो फेस करता है who sits third to the left of P।
जो कि P को थर्ड लेफ्ट में बैठता है, मतलब कि B का जो पड़ोसी होगा वो P के थर्ड लेफ्ट में बैठेगा। अब देखो B के यहाँ पर दो नेबर्स हैं, एक आपका ये है, अगर हम B को मानते हैं कि B इस प्लेस पर आता है, सपोज कर लो, एज्यूम कर लो एक बार कि हमारा B यहाँ पर है, क्योंकि दोनों पॉसिबिलिटी लेकर चलना तो आप दोनों ड्रॉ करोगे फिर से ज्यादा फिगर बन जाएंगे। तो B को आप यहाँ पर एक बार मान लो, B जैसे ही माना तो B के पड़ोस में दो नेबर हो गए। अब B के पड़ोस में जो नेबर है वो फेस फेस किसको करेंगे, वो P के थर्ड लेफ्ट में बंदा बैठेगा। तो अगर ऊपर वाली लाइन में अगर आप यहाँ पर P को बैठा लोगे, ठीक है, तो ये P के राइट में पूरी पोजीशन इधर आ जाएगी। तो अल्टीमेटली अगर हम P को यहाँ पर सपोज करा बैठा दिया तो P को इधर बैठा लेंगे तो P के थर्ड लेफ्ट में, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड लेफ्ट में वो B का नेबर फेस करना चाहिए, इमीडिएट नेबर। तो लेकिन B का इमीडिएट नेबर तो यहाँ पर कोई बन ही नहीं पाएगा। इस तरह से अगर मैं B को यहाँ पर रखूं तो P हमारी ऊपर वाली लाइन में कहीं पर भी नहीं बैठ पाएगा। तो इससे एक चीज यहाँ पर और क्लियर हो गई कि अब हमारे क्वेश्चन में B जो यहाँ पर नहीं बैठेगा, और जब B यहाँ पर नहीं बैठेगा तो B यहाँ पर बैठेगा और F इधर बैठ जाएगा, ठीक है। तो हम इन दोनों को, इन दोनों की पोजीशन अब यहाँ पर कंफर्म हो गई पॉसिबिलिटी चेक करने के बाद में। तो जब इन दोनों की कंडीशन हमारी कंफर्म हो गई है तो यहाँ पर आपका F बैठ जाएगा और यहाँ पर आपका कौन बैठ जाएगा, B बैठ जाएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, इसमें कहा गया है R and T are immediate neighbours of each other. R और T जो है वो एक साथ बैठेंगे। अब ये मुझे पता है, तो देखो जैसे ही मैंने B को यहाँ पर बैठा दिया, ठीक है, तो B का जो इमीडिएट नेबर होगा, अब इस वाली कंडीशन को एक बार और सेटिस्फाइड कर लेते हैं। इसमें कहा गया है कि the immediate neighbour of B faces the person who sit third to the left of P. तो अगर मैं P को यहां पर बैठालता हूं, सपोज करो P अगर आपका यहां पर बैठता है तो P के थर्ड लेफ्ट में, फर्स्ट सेकंड थर्ड लेफ्ट में B का पड़ोसी जो बैठता है उसको ये फेस करते हुए यहां पर दिखाया गया है। तो ये कंडीशन हमारी यहां पर फिट बैठ रही है। अब आगे इसमें लिखा है आर और टी जो है वो एक साथ बैठेंगे, मतलब कि आर और टी पेयर में बैठेंगे। तो यहाँ पर केवल कितनी प्लेसेस खाली है, तीन प्लेसेस खाली है। इसका मतलब या तो आर यहाँ पर, या तो टी यहाँ पर, या तो टी यहाँ पर, या तो आर यहाँ पर, मतलब कि यहाँ पर भी टी और आर की कंफर्म कंडीशन हमें नहीं मिली। तो हमने सोच लिया कि इन दोनों प्लेसेस पर ही बैठेंगे। अब आगे क्वेश्चन पढ़ेंगे, ये कंडीशन भी हमारी क्लियर हो सकती है। अब आगे कहा गया है कि C sits second to the left of A, A के सेकेंड लेफ्ट में सी बैठेगा। तो अगर मैं ए के सेकेंड लेफ्ट में सी बैठेगा ना, तो अब यहां पर आप देख लो कि ए को आप कहां पर रखोगे। अगर आप ए को यहां पर रखोगे तो फर्स्ट सेकेंड लेफ्ट में ई आपका बैठा हुआ है, तो सी तो नहीं बैठ पाएगा। तो अगर मैं ए को यहां पर रखता हूं तो ए के सेकेंड लेफ्ट में, फर्स्ट और सेकेंड लेफ्ट में यहां पर आपका सी बैठ जाएगा। अब जैसे ही यहां पर सी आपका बैठ गया तो यहां पर कितने लोग बचे हैं, केवल आपका डी बचता है इस वाली लाइन में, तो डी आपका यहां पर बैठ गया। अब इसके आगे की बात पढ़ते हैं, इसमें लिखा है T does not face the immediate neighbour of D. T जो है उस पर्सन को फेस नहीं करेगा जो डी का इमीडिएट नेबर होगा। तो डी का इमीडिएट नेबर बी है, तो बी को जब टी फेस नहीं करेगा तो यहाँ पर हंड्रेड परसेंट are बैठेगा, और जब यहाँ पर आर बैठ जाएगा तो टी बचा हुआ वो यहाँ पर बैठ जाएगा। तो अब देखो यहाँ पर हमने सारी चीजें बैठा दी है।
P बैठ गया है, Q बैठ गया है, P Q R S T और आपका B बचता है, B आपने यहाँ पर बैठा दिया। तो हम कहेंगे P यहाँ पर, B यहाँ पर, S यहाँ पर, T यहाँ पर, R यहाँ पर, Q यहाँ पर बैठ गया। अब इसके आगे देखो S, ये C आपका यहाँ पर, F यहाँ पर, A यहाँ पर, E यहाँ पर, B यहाँ पर और D यहाँ पर। ये आपका बिल्कुल करेक्ट इसके अकॉर्डिंग बन जाएगा। अभी मैंने आपको ये जो क्वेश्चन समझाया है इसमें क्या करना है, एग्जामिनेशन में आपको बहुत सारी पॉसिबिलिटीज ड्रॉ नहीं करनी। आप चाहते तो यहाँ पर B और F के लिए फिर एक डायग्राम बनाते, T और R के लिए फिर एक डायग्राम बनाते, इससे आपका टाइम खराब हो जाएगा। लेकिन आप घर पे प्रैक्टिस कर रहे हो तो आप जरूर जितने मैक्सिमम डायग्राम बनाओगे तभी तो आपको पता चलेगा कि कौन सी पॉसिबिलिटी यहाँ पर गलत हो रही है। क्योंकि जब हम पॉसिबिलिटी को कट करना सीख जाएंगे तो हम माइंड में कैलकुलेशन कर सकते हैं कि पॉसिबिलिटी किस तरह से हमारी कैंसिल आउट होती है। अब इस पर आधारित जो प्रश्न आते हैं उनको आपको एक बार और समझना होगा, क्योंकि कभी कभी क्या होता है कि ये डायग्राम हमारा बन जाता है लेकिन वो क्वेश्चन के आंसर हम समझ नहीं पाते। तो उसकी लैंग्वेज को समझने के लिए हम पांच क्वेश्चन इसके और देखते हैं। सबसे पहले जो करेक्ट ऑर्डर है वो हमने पीछे जो लिखा हुआ है P B S T R Q, तो वही सेम ऑर्डर जो है वो हमने यहाँ पर बना लिया। इसमें देखा C F A E B D, तो सेम यही ऑर्डर हमने यहाँ पर कॉपी कर लिया है। अब सबसे पहले क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो इसमें क्या कहा गया है कि who amongst the following sit at a extreme end of rows, मतलब एक्सट्रीम एंड पर यहाँ पर कौन सा पेयर दिखाई दे रहा है। तो देख लो यहाँ पर कि आपका S और D के एक्सट्रीम एंड पर बैठा है, D यहाँ पर बैठा है, S बीच में बैठा है, तो ये वाला पेयर गलत हो गया। तो इसमें आपको करेक्ट ऑर्डर जब आप चेक करोगे तो आपको यहाँ पर देखो P और D मिल गया, इसका मतलब P यहाँ पर आपका बैठा हुआ है, ठीक है, और D यहाँ पर आपका बैठा है। ये एक्सट्रीम एंड पर दो अलग अलग रो में बैठे हुए हैं, तो ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। एक क्वेश्चन अलग तरह से पूछता है कि who among the following faces S, S को कौन बंदा फेस कर रहा है ये आपको बताना है। तो देखो S को फेस करने वाला A है और आपको ऑप्शन नंबर पहला मिल जाएगा, तो ये आपका राइट आंसर हो गया। एक और क्वेश्चन कहता है कि how many persons are seated between B and R. अब देखो B और R के बीच में कितने पर्सन बैठते हैं ये आपको बताना है। तो B आपका ये रहा, R आपका ये रहा, B और R के बीच में दो पर्सन बैठते हैं, तो हम कह सकते हैं टू पर्सन ओनली। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। एक और क्वेश्चन इसका बनता है, ये थोड़ा ध्यान से देखना, ट्रिकी क्वेश्चन है, इसमें लैंग्वेज है। इसमें कहा गया है P is related to A, ठीक है, P जो है वो A से रिलेट करता है। In the same way S is related to B, S जो है वो B से रिलेट करता है। अब देखो P जो है वो कहां पर रिलेट करता है, इस A को रिलेट करता है, तो मैं यही कहना चाहूंगा P is related to A। फिर कहा गया S is related to B, अब जो S है वो किसको रिलेट करता है, B को रिलेट करता है। फिर कहा गया है in the given arrangement to which of the following is T related to following same pattern, मतलब आपको यहां पर बताना है कि T, यहां पर कैपिटल T कर लो, T का relation in the same way कैसे होगा। अब देखो टी यहाँ पर आपका बैठा है, क्या हो क्या रहा है, पी के डायगोनल में थर्ड पोजीशन वाला चेक हो रहा है यहाँ पर। अब देखो एस का फर्स्ट ये इस तरह से, एस का ये वाला, ठीक है, मतलब कि एस के बराबर में जो इमीडिएट नेबर है उसके बराबर वाला नेबर का फेस करता हुआ बन रहा है। तो पी के बराबर में जो सेकंड वाला है ना उसको फेस कर रहा है ये। तो एस के सेकंड वाले को देखो, पी का सेकंड वाला जो है उसको ये फेस कर रहा है, क्यू के सेकंड वाले को ये ये फेस कर रहा है। तो अगर मैं टी का बताऊं तो टी का सेकंड वाला क्या होगा, उसको ये टी वाला फेस करेगा। तो टी का फेस करते हुए कौन बन जाएगा यहाँ पर, डी बन जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से हमारा आंसर क्या आ जाएगा, ये डी, ऑप्शन नंबर बी आपका करेक्ट आंसर होगा। और वैल्यू यहाँ पर क्या आएगी, डी को फेस कर रहा है, ठीक है। एक और क्वेश्चन है नंबर फिफ्थ। अब नंबर फिफ्थ क्वेश्चन में कहा गया है which of the following is true regarding T. आपको बताना है कि टी के बारे में कौन सा कथन यहाँ पर दिया गया है जो सही है। सबसे पहले कहा गया है एफ फेसेस टी, तो देख लो क्या एफ क्या टी को फेस कर रहा है। अब आपका एफ कहाँ पर है, एफ आपका ये है और टी यहाँ पर, एफ और टी फेस नहीं कर रहा है, तो पहला गलत। दूसरा लिखा है कि B is an immediate neighbour of T, T के बिल्कुल इमीडिएट नेबर में बी है, बिल्कुल गलत है। तीसरे में कहा है कि F faces the one who is second to the right of T, मतलब जो है एफ जो है वो उसको फेस कर रहा है, एफ फेसेस the one मतलब कि एफ इस पर्सन को फेस करेगा who is second to the right of T, T के सेकंड राइट में है। तो टी का फेस अगर साउथ की ओर है तो टी का राइट भी इसी डायरेक्शन में आएगा, तो टी के सेकंड राइट में देखो फर्स्ट और सेकंड राइट में ये वाला पर्सन हो जाएगा। तो एफ जो है इस पर्सन को फेस कर रहा है जो टी के सेकंड राइट में बैठा है, बिल्कुल सही कहा गया है। तो ये वाली कंडीशन हमारी यहाँ पर सेटिस्फाइड हो जाएगी, तो ये हमारा राइट आंसर यहाँ पर है, ठीक है। एक और यहाँ पर हम क्वेश्चन लेंगे, इसमें सिक्स में कहा गया है four of the five four of the following five are alike in a certain way, मतलब कि यहाँ पर जो पांच दिए हुए ऑप्शंस हैं आपको, इसमें से चार ऑप्शंस जो हैं वो आपका एक सर्टेन ऑर्डर एक फॉलो करते हैं। तो आपको बताना है कि कौन सा इस ग्रुप में फॉलो नहीं करता है। तो देखो सबसे पहले लिखा है सी और बी, अब मैं अंडरलाइन करता जाऊंगा सी और बी, मतलब कि इस तरह से, ये देखो सी और बी को मैंने इस तरह से बना दिया। फिर सेकंड कहता है ए और टी, आपका ए ये रहा और टी ये रहा, देखो ए और टी जो है कुछ इस तरह से बन गए, ठीक है। जस्ट क्रॉस है, नेबर जो ऊपर से फेस कर रहा है उसका क्रॉस है यहाँ पर। बी और टी, बी आपका ये है और टी ये, तो मतलब कि बी और टी भी आपस में एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं और बिल्कुल सेम पैटर्न में कर रहे हैं। ई और क्यू, अब आपका ई ये है, क्यू ये है, देखो ई और क्यू क्रॉस तो कर रहे हैं लेकिन यहाँ पर इनके बीच में डिस्टेंस बहुत ज्यादा है। ई के पास में अगर ई का देखो ये बिल्कुल नजदीक वाला नहीं है, उसके बराबर में सेकंड वाला है, तो इसके बीच में दो लोगों का गैप हो रहा है। अगर मैं बात करूं ई यहाँ पर बैठा है तो बात की जाए इसको इस वाले को क्रॉस करना चाहिए था तभी तो ये वाला पेयर बनता, लेकिन वो इस वाले एलिमेंट को क्रॉस कर रहा है, इस वाले एलिमेंट के साथ पेयर बना रहा है।
ठीक है। तो इस वजह से ई और क्यू जो है वो एक इस सर्टेन ग्रुप को फॉलो नहीं करते। तो अल्टीमेटली ऑप्शन नंबर डी जो है ये आपका यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। ऐसे क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस सेट से क्वेश्चन की प्रैक्टिस खूब सारी करें और बाकी जो पजल्स की और वीडियोस हैं वो आप यहाँ पर देख सकते हैं और इस लोगो पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ में आप ट्वीट कर सकते हैं एम करंट अफेयर्स पर और हमारे फेसबुक पेज को फॉलो कर सकते हैं, ज़्यादा अपडेट आप तक आते रहेंगे। और दोस्तों इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर करना ना भूलें। Thank you friends, have a good day.